हेलो एस्पिरेंट्स, स्वागत है आप सभी का your agri tutor में, एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां बनाते हैं अपनी agriculture की स्किल को और भी बेहतर। एस्पिरेंट्स, आज के वीडियो में हम कवर करेंगे general agriculture MCQ के Part-4 को। अगर आप चैनल पर नए हैं तो your agri tutor नाम से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को हिट करना ना भूलें वीडियोस की नोटिफिकेशन को सबसे पहले पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। एस्पिरेंट्स, पहला क्वेश्चन है, homogenization of milk is done at following temperature. Milk में होमोजिनाइजेशन की प्रक्रिया कितने तापमान पर पूरी की जाती है? पहला ऑप्शन है 30 डिग्री सेंटीग्रेड, दूसरा 60 डिग्री सेंटीग्रेड, तीसरा 90 डिग्री सेंटीग्रेड और चौथा 120 डिग्री सेंटीग्रेड। तो सही ऑप्शन है 60 degree centigrade. Aspirants, normally temperature होता है 55 से 80 डिग्री सेंटीग्रेड का और होमोजिनाइजेशन प्रक्रिया में जो नॉर्मली प्रेशर रखा जाता है वो 100 से 250 बार का रखा जाता है। दूसरा क्वेश्चन है, hormone used for letting down of milk. Milk को निकालने के लिए कौन सा हार्मोन इस्तेमाल किया जाता है? पहला ऑप्शन है प्रोजेस्टेरॉन, दूसरा ऑस्ट्रोजन, तीसरा ऑक्सीटोसिन और चौथा थायरॉक्सिन। तो सही ऑप्शन है ऑक्सीटोसिन। ऑक्सीटोसिन का इस्तेमाल किया जाता है मिल्क को let down करने में। अगला क्वेश्चन है, milk of which breed has lowest fat percent. कौन सी ऐसी ब्रीड है जिसके मिल्क में सबसे कम फैट पाया जाता है? पहला ऑप्शन है हरियाणा, दूसरा साहिवाल, तीसरा होलिस्टिन और चौथा जर्सी। सही ऑप्शन है होलिस्टिन। होलिस्टिन फ्रिजियन काउ की एक एग्जोटिक ब्रीड है। इसके मिल्क में फैट 3.2% पाया जाता है। ध्यान रखेंगे आप। देखते हैं अगला क्वेश्चन। कोलेस्ट्रम is, colostrum है। पहला ऑप्शन काउ मिल्क, दूसरा मिल्क ऑफ फर्स्ट लैक्टेशन, तीसरा first 3 to 4 days milk और चौथा बफेलो मिल्क। सही ऑप्शन है first 3 to 4 days milk. पहले 3 से 4 दिन के दूध को कोलेस्ट्रम कहा जाता है। कोलेस्ट्रम को बीस्टिंग या फिर फर्स्ट मिल्क भी कहते हैं। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। Which of following protein is present in milk. इनमें से कौन सा प्रोटीन मिल्क में पाया जाता है? पहला ऑप्शन है कैसीन, दूसरा जीन, तीसरा कोलेजन और चौथा कैरेटीन। तो सही ऑप्शन है कैसीन। कैसीन एक ऐसा प्रोटीन है जो मिल्क में पाया जाता है। कैसीन की मात्रा मिल्क में बयासी प्रतिशत एट्टी टू परसेंट होती है। देखते हैं next question.
Chief carbohydrate of milk is, milk का मुख्य कार्बोहाइड्रेट है। पहला ऑप्शन लैक्टोज, दूसरा ग्लूकोज, तीसरा माल्टोज, चौथा सुक्रोज। सही ऑप्शन है लैक्टोज। लैक्टोज एक मुख्य कार्बोहाइड्रेट है मिल्क का, जो डाइसेकेराइड होता है और कंपोज होता है ग्लूकोज और ग्लैक्टोज से। ध्यान रखेंगे आप। By product of cream manufacture, cream manufacture का बाई प्रोडक्ट है। पहला ऑप्शन वे, दूसरा स्किम मिल्क, तीसरा बटर मिल्क और चौथा लास। सही ऑप्शन है स्किम मिल्क। क्रीम मैन्युफैक्चरिंग का बाई प्रोडक्ट है skim milk. Pasteurisation of milk is done, milk का पाश्चराइजेशन होता है। पहला option to kill milk bacteria, दूसरा टू डिस्ट्रॉय टॉक्सिन्स, तीसरा टू इंक्रीज मिल्क और चौथा न्यूट्रिटिव वैल्यूज़ फॉर टेस्ट। सही ऑप्शन है to kill milk bacteria. Milk bacteria को किल करने के लिए पाश्चराइजेशन होता है और ये प्रक्रिया होती है 145 डिग्री फ़ारेनहाइट पर 30 मिनट के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है whey is produced from, whey produce होता है। पहला ऑप्शन चीज़ मैन्युफैक्चर, दूसरा बटर मैन्युफैक्चर, तीसरा आफ्टर मिल्क कोआगुलेशन और चौथा फ्रॉम कोलेस्ट्रम हीटिंग। सही ऑप्शन है चीज़ मैन्युफैक्चर। वे एक बाई प्रोडक्ट है चीज़ का और पर 100 ग्राम वे में लगभग 0.85 ग्राम प्रोटीन होता है, 93.12 ग्राम वाटर होता है और 0.36 ग्राम फैट होता है। ध्यान रखेंगे आप। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। काइटिन इज, काइटिन है। पहला ऑप्शन नाइट्रोजनस पॉलीसेकेराइड, दूसरा नाइट्रोजनस मोनोसेकेराइड, तीसरा नाइट्रोजनस डाइसेकेराइड और चौथा सल्फर कंटेनिंग अमीनो एसिड। तो देखते हैं सही आंसर क्या है। नाइट्रोजनस पॉलीसेकेराइड। काइटिन एक नाइट्रोजनस पॉलीसेकेराइड है। ये एक मेजर कॉन्स्टिट्यूएंट भी होता है किसी भी आर्थ्रोपोड के एक्सोस्केलेटन का। फंजाई की जो सेल वॉल होती है वो भी काइटिन की बनी होती है। ध्यान रखेंगे आप, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। The function of Malpighian tubule is, Malpighian tubule का फंक्शन है। पहला ऑप्शन डाइजेशन, दूसरा एक्सक्रीशन, तीसरा रेस्पिरेशन और चौथा सर्कुलेशन। सही ऑप्शन है एक्सक्रीशन। मेलपाइन ट्यूब्यूल का काम है एक्सक्रीशन करना। मेलपाइन ट्यूब्यूल से नाइट्रोजनस वेस्ट या फिर फ्लूइड एक्सक्रीट होता है। Which one of following is present in the haemolymph of majority of insect? ज़्यादातर इंसेक्ट के हीमोलिम्फ में इनमें से क्या पाया जाता है? पहला ऑप्शन है ट्रेहलोज, दूसरा ग्लूकोज, तीसरा सुक्रोज और चौथा फ्रक्टोज। तो सही ऑप्शन है ट्रेहलोज। ट्रेहलोज ये डाइसेकेराइड शुगर है, इंसेक्ट शुगर भी इसे कहा जाता है। ट्रेहलोज इंसेक्ट के ब्लड में पाया जाता है। हीमोलिम्फ क्या है? हीमोलिम्फ इंसेक्ट के ब्लड को कहा जाता है। ये सभी पॉइंट्स आपको याद रखना है। देखते हैं अगला question.
San Jose scale belong to which family? San Jose scale किस फैमिली से बिलोंग करता है? पहला ऑप्शन है डाइस्पेडिडी, दूसरा ऑप्शन है डेक्टाइलोपिडी, तीसरा ऑप्शन है ट्रेंथ्रोडिनाइडी और चौथा ऑप्शन है मेलाइडी। तो सही ऑप्शन है डायस्पोडिडी, ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, slippery band is used against the. Slippery band का इस्तेमाल किसके अगेंस्ट किया जाता है? पहला ऑप्शन रेड कॉटन बग, दूसरा मैंगो मिलीबग, तीसरा पेंटेड बग, चौथा शुगर केन मिलीबग। सही ऑप्शन है मैंगो मिलीबग। मैंगो मिलीबग के अगेंस्ट स्लिपरी बैंड का इस्तेमाल किया जाता है। जाइगोग्रामा बाइकोलोराटा फीड्स ऑन। पहला ऑप्शन है वाटर हाइसिंथ, दूसरा ओरोबंकी, तीसरा पार्थेनियम, चौथा सैकरम। सही ऑप्शन है पार्थेनियम। पार्थेनियम की लीव्स को ये इंसेक्ट जाइगोग्रामा बाइकोलोराटा फीड करता है। इसके लार्वा और एडल्ट दोनों एक इफेक्टिव लीफ ईटर होते हैं। The royal jelly is secreted from the gland is. Royal jelly किस ग्लैंड से सेक्रीट होती है? पहला ऑप्शन है हाइपोफेरेंजल ग्लैंड, दूसरा क्रॉप ग्लैंड, तीसरा वैक्स ग्लैंड और चौथा सलाइवरी ग्लैंड। सही ऑप्शन है हाइपोफेरेंजल ग्लैंड। नर्स बी की हाइपोफेरेंजल ग्लैंड से रॉयल जेली सेक्रीट होती है। इसका यूज होता है लार्वा की फीडिंग में, ध्यान रखेंगे आप। एस्पिरेंट्स, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें अपने दोस्तों के साथ जो ICAR-JRF, BHU या फिर UPCATET की तैयारी कर रहे हैं। हमसे सोशल मीडिया पर कनेक्ट करने के लिए इन आईडीज़ पर आप हमें फॉलो कर सकते हैं। हम अपने सभी लेक्चर की पीडीएफ इस WhatsApp GROUP पर शेयर करते हैं। इस ग्रुप को ज्वाइन करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक को हिट करके आप ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching. God bless you all.